नमस्ते साथियों, कैसे हैं मेरे भाई? आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और तैयारी आप लोग का बहुत अच्छे तरीका से चल रहा होगा। तो सत्तरवीं सत्तरवीं BPSC प्री एग्जाम से रिलेटेड हम आप लोग के लिए यहाँ पे नए प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं, नए प्रश्नों के साथ जो है आज की सेशन में हम आप लोग को कराने वाले हैं। सब कुछ आप लोग को गहराई से रिलेटेड बताएंगे, सब कुछ जो मोन मेन कोटेशन होगा BPSC के द्वारा जो पूछा जाएगा उसको भी हम साथ ही साथ इस ये आज के सेशन में कराने वाले हैं, बताने वाले हैं, ठीक है। तो इम्पोर्टेंस क्लास होगा और इम्पोर्टेंस प्रश्न भी होंगे आपके लिए। तो आप लोग इस लेक्चर को पूरा देखिएगा, कंप्लीटली देखिएगा, जिससे आप लोग को जो है प्रश्न करा प्रश्न का लेवल को देखकर प्रश्नों को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा। प्रश्न बन सकते हैं यहाँ पे, यहाँ से, तो ध्यान में जरूर रख लीजिएगा। तो वो सेशन को शेयर कर दीजिएगा। आइए हम आइए हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज की क्लास का सबसे मस्त और शानदार प्रश्न। यहाँ पे फर्स्ट प्रश्न तो देखेंगे। यहाँ पे जो फर्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा बॉन्ड चैलेंज से संबंधित है। बॉन्ड चैलेंज, बॉन्ड चैलेंज के मतलब आप लोग समझ रहे हैं, बॉन्ड बॉन्ड चैलेंज का मतलब हुआ वन, वन मतलब होता है फॉरेस्ट, जंगल। तो जंगल से रिलेटेड यहाँ पे बातों को कहा जा रहा है कि किससे ये संबंधित हो जाएगा। बॉन्ड चैलेंज जो होता है एक वैश्विक प्रयास होता है। जैसे बात करेंगे मेरे भाई, जो वन होते हैं उनकी कटाई किया जाता है, उनके द्वारा जो भूमि है उस पर कुछ ना कुछ किया जाता है। तो ये सारे चीज़ जो होते हैं वन चैलेंज से रिलेटेड है। कितना हेक्टेयर में वनों की कटाई हुआ, कब से कब हुआ, कितना वनस्पति को उगाया गया, ये सारे कुछ जो होते हैं ये वन चैलेंज से रिलेटेड होते हैं। तो वन चैलेंज का जो होता है ये एक वैश्विक प्रयास होता है। ये किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है, इसका रिलेशन किससे बनेगा, ये चीज़ हम लोग को देखना होगा। तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पे निम्नकृत भूमि के जीर्णोद्धारों से, ओके, ये ऑप्शन मे, मेरे भाई यहाँ पे सही जा रहा है, क्योंकि जो बॉन्ड चैलेंज है ये वनों से संबंधित है या जंगलों से संबंधित है। तो मेन इसका जो ये बनेगा ये निम्नकृत भूमि मतलब जमीन से बनेगा, ठीक है। भूमि का मतलब आप लोग तो समझते हैं, भूमि को बहाल करना और इसके जो लक्ष्य है कटाई है वनों का, इससे संबंधित हो जाएगा ना। तो हम लोग यहाँ पे ए ऑप्शन को बिल्कुल सही करेंगे, ना कि यहाँ पे प्रवासी जो प्रजातियां है इसके संरक्षण के लिए। नो भाई, ये प्रवासी प्रजातियों से कैसे संबंधित हो जाएगा? वन चैलेंज है तो वन से रिलेटेड होगा, भूमि से रिलेटेड होगा, ठीक है। जो मिट्टी है उसको जीर्णोद्धार किस तरह बनाया जाएगा, ये सारी चीज यहाँ पे वन चैलेंज से रिलेटेड हो जाएगा ना, ठीक है। दिव्यांगों का तो कभी हो नहीं सकता है और यहाँ पे तो डी ऑप्शन होगा नहीं कभी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे मेरे भाई ऑप्शन ए यहाँ पे सही जाएगा, राइट है। इसके बाद बात करेंगे सेकंड प्रश्न पे।
यहाँ पे देख लीजिएगा जो सेकंड प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारत के राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग एनएचआरसी की नियुक्ति कौन करता है? नियुक्ति कौन करता है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है कि भारत के जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग होते हैं एनएचआरसी, इनकी इनको नियुक्त कौन करता है? बहुत अच्छा सुंदर सा प्रश्न है। अब आपके दिमाग में आ, आ रहा होगा प्रश्न कि सर यहाँ पे आप देख रहे हैं एनएचआरसी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एनएचआरसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो मेरे साथियों याद रख लीजिएगा, national human right, national human, और दोस्तों जो आप लोग को हम लिख कर बता रहे हैं ये ध्यान रख लीजिएगा, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन होता है। क्या होता है मेरे भाई? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन होता है, ठीक है। तो इसे ध्यान में रख लीजिएगा। और अगर बात करेंगे दोस्तों इसकी स्थापना का, इसका स्थापना कब हुआ था? इसका जो स्थापना है कब हुआ था? 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। मेरे साथियों इसका स्थापना जब हुआ था 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को, मानव अधिकार उन्नीस सौ तिरानवे के संरक्षण के प्रावधान के अनुसार इसकी स्थापना किया गया था 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। तो ध्यान में रख लीजिएगा। अब ये जो एक और आप लोग को बता देते हैं, ये कब संशोधित किया गया था? ये जो मानव राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है ये कब संशोधित हुआ था? ये मेरे दोस्तों ये कब संशोधित हुआ था ये भी ध्यान में रख लीजिएगा। तो 2006 में हुआ था। कब हुआ था? 2006 में इसको संशोधित किया गया था। अब यहाँ पे रहा बात कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग को नियुक्त कौन करता है, तो बिल्कुल आप लोग को दिमाग में होना चाहिए कि राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अब तो ठीक है, ये हमको पता चल गया कि भैया ठीक है राष्ट्रपति के द्वारा तो किया जाता है, ठीक है। अब चुना जाता है मतलब कैसे चुना जा सकता है उसका ये भी तो कुछ प्रावधान होगा ना कि हम राष्ट्रीय जो भारत के राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग हैं इनको नियुक्त करते हैं राष्ट्रपति जी, तो क्यों कैसे कैसे करते होंगे? आप लोग के दिमाग में कुछ ना कुछ जरूर प्रश्न आता होगा। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देते हैं मेरे भाई कि कोई भी व्यक्ति जो भारत का मुख्य न्यायाधीश होगा या सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रह चुका होगा तो ही वह अध्यक्ष बन सकता है, ठीक है, तो ही वह अध्यक्ष बन सकता है। और यहाँ पे जो राष्ट्रपति जी हैं अगर उनको अध्यक्ष बना रहे हैं, अगर नियुक्त कर रहे हैं, तो नियुक्त करेंगे कब? जब वहां पे सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा तो किया जाएगा, छह सदस्यीय समिति के सिफारिश के अनुसार होना चाहिए। कितने? तो छह। कितने मेरे भाई? तो छह याद रख लीजिएगा, छह सदस्यीय समिति के सिफारिश के अनुसार ही राष्ट्रपति के द्वारा जो होगा ना अध्यक्ष पद पर उनको नियुक्त किया जाएगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही जाएगा, सरकार तो कभी होगा नहीं, ये सी और डी खत्म हो गया, ठीक ना। तो ध्यान रख लीजिएगा, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग NHRC national human right commission स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, इसको इसको कब संशोधित किया गया था, लाया गया था 2006 में ला गया था, ठीक है। राष्ट्रपति नियुक्त करता है, ऑप्शन यहाँ पे ए सही जाएगा।
आगे बात करेंगे तीसरे प्रश्न पे, ये भी देख लीजिएगा, बहुत अच्छा और बेहतरीन प्रश्न है। वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर अधि अभी समय, जिसको C M C M S के नाम से जाना जाता है, सी एम एस, यहाँ से जो है आप लोग ध्यान में रख लीजिएगा, वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर अभी समय C M S. C M S का मतलब होता है convention of the convention sorry convention of the conservation of migratory species of wild animals होता है, ठीक है। तो ध्यान में रख लीजिएगा, उसी को सी एम सी एम एस के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, ये जो सी एम एस होता है, ये जो होता है ये संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण ये कार्यक्रम के अंतर्गत एक अंतर सरकारी संधि होता है। क्या होता है मेरे भाई? एक अंतर सरकारी संधि होता है। कौन सा दोस्तों होता है? तो ये जो आप लोग ऊपर देख रहे हैं प्रश्न में सी एम एस होता है। इसे बॉन कनेक्शन के नाम से जाना जाता है। किस कनेक्शन से नाम से जाना जाता है? तो मेरे भाई इसे बॉन कनेक्शन के नाम से जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंस है, बॉन कनेक्शन के नाम से किसे जाना जाता है, ये भी तो आप लोग के दिमाग में होना चाहिए। तो सी एम एस को जाना जाता है, ठीक है मेरे भाई। और ये भी ध्यान में रखना होगा, इसे कब हस्ताक्षर किया गया था, कब इसको हस्ताक्षर किया गया था, तो उन्नीस सौ उनासी में हस्ताक्षर किया गया था और उन्नीस सौ तिरासी में लागू किया गया था। किसको मेरे भाई? तो उन्नीस सौ तिरासी में मेरे साथियों लागू किया गया था। जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है आप लोग को बताते चल रहे हैं, ध्यान में रखते चलिएगा। सी एम एस को लागू किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक ना, और इस पर हस्ताक्षर किया गया था उन्नीस सौ उनासी में किया गया था, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रख लीजिएगा कि ये जो पार्टियां है ना सी एम एस, ये जो पार्टियों में भी इसको सम्मिलित किया गया था, बहुत सारी पार्टियां थी, राष्ट्र था, उसमें इसको सम्मिलित किया गया था एक मार्च 2022 को, ठीक है। कब किया गया था मेरे भाई? तो एक मार्च 2022 को इसको जो है सम्मिलित किया गया था सीएमएस में। और कितने पार्टियों के द्वारा? तो मेरे भाई 133 पार्टियों के द्वारा। कितने पार्टियों के द्वारा? 133 पार्टियों के द्वारा, ध्यान में रख लीजिएगा। और भारत जो है इस वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में सीएमएस का सदस्य भी रहा है। जो हम लोग का अपना देश जो भारत है ये भी सीएमएस का सदस्य रहा है। कब मेरा भाई? तो उन्नीस सौ तिरासी से रहा है। ये भी इंपॉर्टेंस है, रह जाता है, ध्यान में रख लीजिएगा। भारत जो अपना देश है सीएमएस का सदस्य कब से रहा है? तो उन्नीस सौ तिरासी से रहा है। ओके मेरे भाई, ध्यान में रख लीजिएगा सब कुछ। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, कथन पर विचार करने की बात करें। इसे बॉन्ड कनेक्शन के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, अभी आप लोगों को कुछ देर पहले बताए हैं कि ये जो सीएमएस जो है एक, एक कार्यक्रम है ये, ठीक है, और इसके तहत ये जो है अंतर सरकार अंतर सरकारी संधि है जिसे बॉन्ड कनेक्शन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। दूसरा है, यह वैश्विक स्तर पर संरक्षण उपायों को संचालित करने के लिए कानूनी आधार तैयार करता है। बिल्कुल मेरे भाई, आप लोगों को अभी जस्ट बताएं इसके बारे में। तो यहाँ पे पहला भी सही हो गया, दूसरा भी सही होगा। तीसरा करें कि भारत ने साइबेरियन क्रेन के संरक्षण और प्रबंधन पर सीएमएस के साथ कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर के, नो भाई एमओयू पर हस्ताक्षर नहीं किए गए हैं, ये गलत यहाँ पे बातें कर रहा है, तो तीसरा यहाँ पे गलत हो गया। देख सकते हैं ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, ठीक ना, तो आप लोग ऑप्शन को सही कर लीजिएगा, यहाँ पे केवल पहला और केवल दूसरा सही हो जाएगा। ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे ए सही जा रहा है, इसको आप लोग सही कर लीजिएगा, राइट। समझ गए बातों को, चलिए ठीक है, आगे देखते हैं अगला प्रश्न। आगे देख लीजिएगा, ये भी बहुत अच्छा सुंदर सा प्रश्न है। ओडी ओडीसीएस अंतरिक्ष यान के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। ओडीसीएस अंतरिक्ष यान, ये जो है अंतरिक्ष यान है मेरे भाई, नोवा सी चंद्र लैंडर, इसको जाना जाता है नोवा सी चंद्र, नोवा सी चंद्र लैंडर, ये ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। कहाँ पे मेरे भाई, तो ये फ्लोरिडा की बात यहाँ पे करें, फुल फ्लोरिडा, फ्लोरिडा होता है ना, क्या होता है दोस्तों, फ्लोरिडा होता है, उसकी बात यहाँ पे करें, जिसको नासा के नाम से, नासा से ही इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। नासा जैसे बात करेंगे national aero aeronautics and space administration के नाम से इसका जाना जाता है नासा, ठीक है। तो मेरे भाई ये जो आप लोग ओडीसीएससी अंतरिक्ष यान जाना है, ये क्या है, तो मेरे भाई ये चंद्र लैंडर है। तो इसके बारे में चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं विकल्प में क्या करें। अंतरिक्ष यान जो है वर्ष 2024 में बृहस्पति की कक्षा पर उतरने वाला, नो भाई ये बृहस्पति की कक्षा पर नहीं उतरना है, चंद्र लैंडर है। तो मेरे भाई दोस्तों कहाँ पे उतरेगा, तो आप लोग के दिमाग में तुरंत प्रश्न का उत्तर चला गया होगा, सर ये बृहस्पति पर नहीं उतरेगा, सर ये चंद्रमा पर उतरेगा। कहाँ पर उतरेगा सर, ये चंद्रमा पर उतरेगा, ना कि बृहस्पति पर उतरेगा। तो पहला यहाँ पे तो गलत हो गया, पहला स्टेटमेंट जो है मेरे भाई ये गलत हो गया, ठीक है। सेकेंड की बात करेंगे, मिशन मिशन आर्टेमिस अभियान का हिस्सा है, मिशन जो है आर्टेमिस अभियान का हिस्सा हो जाएगा, तो मेरे दोस्त ये सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन को टिक करना होगा, तो सही ऑप्शन मेरे भाई यहाँ पे दूसरा सही जा रहा है, पहला क्या हो गया, गलत हो गया। मिशन आर्टेमिस अभियान का ये जो है हिस्सा माना जाता है। ओके मेरे दोस्त, तो यहाँ पे समझ लीजिएगा। तो ये अंतरिक्ष जो है मेरे भाई यहाँ पे 2024 दिया है ना, तो आप लोगों को हम डेट बता देते हैं कि 22 फरवरी 2024 ये जो अंतरिक्ष यान जो है चंद्रमा ग्रह पर उतरने के लिए क्या था, ये रेडी था, तैयार था, ठीक है। तो करंट अफेयर्स का प्रश्न था पीछे का, तो ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट अब देख लीजिएगा अगला प्रश्न। अगला जो प्रश्न है 5 नंबर के, निम्नलिखित में से कौन नीति आयोग शासी, नीति आयोग शास, शासी परिषद के सदस्य नहीं है, नीति आयोग शासी परिषद के सदस्य नहीं है, ये भी अच्छा और इम्पोर्टेंट प्रश्न है।
तो देख सकते हैं यहाँ पे विधायिका वाले केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री, ओके, ये तो भैया कभी हो, हो जाएगा, हो जाएगा, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल, उपराज्यपाल ये भी हो जाएंगे। नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य ये भी सही है, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो मेरे भाई यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री भी जो हो जाएंगे इसी के सदस्य के रूप में माने जाते हैं, ठीक है। अन्य केंद्र शासित प्रदेश के जो उपराज्यपाल होते हैं उनको भी इसमें आया जाता है, ठीक है। तो ध्यान में आप लोग रख लीजिएगा मेरे भाई। तो उपयुक्त में से एक से अधिक आप लोग यहाँ पे कर लीजिएगा सही, डी ऑप्शन यहाँ पे सही चला जाएगा। आगे देखेंगे प्रश्न छह है। यहाँ पे जो प्रश्न छह बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश 2023 टी ट्वेंटी विश्व महिला विश्व कप का विजेता रहा है। महिला विश्व कप का विजेता कौन सा देश रहा है, ठीक है। तो 2023 महिला विश्व कप की बात किया तो दक्षिण अफ्रीका, आप लोग ये कर लीजिएगा सर सही, यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका यहाँ पे सही होगा, क्योंकि जो अंतिम मुकाबला हो रहा था मेरे दोस्तों ये दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रहा था। जब अंतिम मुकाबला हो रहा था तो कौन कौन सा देश के बीच चल रहा था, दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच हो रहा था, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया मेरे भाई ऑस्ट्रेलिया की जो टीम था वह अच्छे से सफलतापूर्वक सफल हासिल किया था, जीत हासिल किया था। तो अंतर्राष्ट्रीय जो ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम है ये छठी बार इस बार जो है टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप है ये जीता था, ठीक है। तो ध्यान में आप लोग रख लीजिएगा। और पिछली जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप है वह भारत उप विजेता उस समय रहा था, तो ध्यान में आप लोग रख लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका नो होकर सही है, यहाँ पे मेरे भाई क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। क्या होगा मेरे भाई, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। तो अभी कहिएगा सर आपके दिमाग में तुरंत आप लोगों को गया होगा कि सही सर जी यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका कैसे कर दिए। नो भाई, यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया होगा, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका मेरे दोस्त हार गया था। समझ में आ गया ना। चलिए ठीक है, आगे देखेंगे प्रश्न। अगला जो प्रश्न है यहाँ पे कि bihar किस जिले में हाल ही में, bihar किस जिले में हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण कार्य शुरू किया है। ये भी सुंदर सा प्रश्न है। तो यहाँ पे बात करेंगे तो पटना, नो भाई ये पटना गलत हो जाएगा, पूर्वी चंपारण को सही करिएगा। पूर्वी bihar के जो पूर्वी चंपारण जिला है 20 जून से, कब से मेरे दोस्त, तो 20 जून से, ध्यान में रखिएगा कब से, 20 जून से दुनिया के सबसे बड़ा बड़े रामायण मंदिर का निर्माण कार्य शुरू करने के साथ ही एक महत्वपूर्ण परियोजना को, सॉरी हाँ एक महत्वपूर्ण परियोजना को शुरू किया गया, ठीक है।
और ये मंदिर जो है मेरे भाई, जो कंबोडिया में एक प्रसिद्ध मंदिर है। कंबोडिया में कौन सा मंदिर है, कंबोडिया में ये कौन सा मंदिर है? तो आपके दिमाग में तुरंत जाता होगा कि सर अंगुर अंग जो अंकोरवाट का मंदिर है, मतलब अंग कोरावाट का मंदिर हो जाएगा। कौन सा मंदिर है मेरे भाई कंबोडिया में? तो अंगकोरवाट का मंदिर है, ठीक है। तो यहाँ पे यही बात रखा जा रहा है, उम्मीद बन रहा है कि जो रामायण मंदिर बनेगा इससे ऊंचा बनना का उम्मीद यहाँ पे लग रहा है। कहाँ पे मेरे भाई? तो bihar का एक जिला है पूर्वी चंपारण, यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ध्यान में रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंस हो जाता है। आगे देखेंगे अगला जो प्रश्न है आठ नंबर, आठ प्रश्न है कि वर्ष 2023 में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या रही है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम जो है मेरे भाई पूछ रहा है कि यहाँ पे जो है क्या रही है, तो वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, ये मेरे भाई यहाँ पे सही हो जाएगा। ऑप्शन ए साथियों यहाँ पे सही कर लीजिएगा, क्योंकि हर साल हर साल मतलब 21 जून को, कब मेरे भाई 21 जून को, ठीक है, क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है कि लोग जो है बहुत सारे लोगों को जागरूक किया जाए, किससे? तो व्यायाम से, मतलब व्यायाम करना उनके लिए सबसे बहुत इंपॉर्टेंस होगा। तो ध्यान रखना होगा 2023 का जो थीम था वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग था, ओके। और वसुधैव कुटुंबकम यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं ना मेरे भाई, इसका अर्थ क्या होता है? आपके दिमाग में तुरंत आ रहा होगा कि सर इसका अर्थ क्या होता है। वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ क्या होता है कि धरती ही हम लोग का अपना परिवार है और इसमें जितने भी लोग रहते हैं उनको हम क्या करेंगे, स्वस्थ बनाने का प्रयास करेंगे। उनकी स्वस्थ के लिए योग की जो है बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है ना। तो ध्यान में रख लीजिएगा वसुधैव कुटुंबकम क्या है, धरती ही परिवार का, धरती ही परिवार है। हम लोग जो है धरती पर रहते हैं तो इसलिए हम लोग को स्वास्थ्य के लिए क्या करना चाहिए, योग करना चाहिए, राइट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही जाएगा, ठीक है ना मेरे भाई। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नाइन। नाइन जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक संगठन द्वारा हाल ही में एक नवीनतम खाद्य आउट आउटलुक रिपोर्ट जारी किया गया, ये भी बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो खाद्य और कृषि संगठन, विश्व बैंक, यहाँ पे बिम्स स्टेक उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा मेरे साथियों। देखेंगे यहाँ पे, ये भी बहुत सुंदर सा प्रश्न है, ठीक है। तो मेरे साथियों आप लोग यहाँ पे सही कर लीजिएगा, खाद्य और कृषि संगठन जो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट देख लीजिएगा अगला प्रश्न है दस नंबर। यहाँ पे जो दस प्रश्न है कि मुंगेर में 1930 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? मुंगेर में 1930 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? श्री कृष्ण के द्वारा, श्री कृष्ण सिंह के द्वारा, राम वृक्ष बेनुप्रिय, रामानंद मिश्रा और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मेरे साथियों ऑप्शन यहाँ पे सही सही चला जाएगा श्री कृष्ण सिंह के द्वारा। किसके द्वारा मेरे भाई? तो श्री कृष्ण सिंह के द्वारा। ओके, आगे देखेंगे प्रश्न ग्यारह है। ग्यारह जो प्रश्न है कि पटना उच्च न्यायालय के पहले मुस्लिम न्यायाधीश कौन थे?
पटना उच्च न्यायालय के पहले मुस्लिम न्यायाधीश जो थे कौन थे? तो यहाँ पे अब्दुल अब्दुल गफूर बिल्कुल गलत है, महमूद यूनुस ये भी गलत हो जाएगा। तो सर फैजल अली को आप लोग कर लीजिएगा सही, यहाँ पे सही हो जाएगा। सर फैजल अली पटना उच्च न्यायालय के पहले भारतीय और पहले मुस्लिम न्यायाधीश थे। कौन भाई मेरे भाई? Sir Fazal Ali, option C सही चला जाएगा। आगे देखेंगे बारह प्रश्न, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न ही बारह। लक्षद्वीप लक्षद्वीप द्वीप समूह के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। तो इस तरह के प्रश्न जो है ना अधिकांशतः BPSC में पूछा जाता है। पूरा प्रश्न जो पूछा जाएगा एनसीईआरटी लेवल का होता है। क्या होता है मेरे भाई, वह पूरा जो प्रश्न होते हैं एनसीईआरटी लेवल के होते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंस रखता है आप लोगों के लिए। तो प्रश्नों को देखिए और करिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों को बता रहे हैं। यहाँ पे देखिएगा तो लक्षद्वीप की बात किया है ना मेरे भाई, समझिएगा ध्यान से। लक्षद्वीप की बात किया है तो भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश किसको माना जाता है? लक्षद्वीप को माना जाता है, माना जाता है ना। इसका जो बात करेंगे यहाँ पे कितने द्वीप हैं, तो लक्षद्वीप में छत्तीस द्वीप हैं। कितने मेरे भाई द्वीप हो जाएंगे? तो लक्षद्वीप में जो है छत्तीस द्वीप हैं, ठीक है। तो ध्यान में रख लीजिएगा। आपको हम चलते हैं अब प्रश्न पे। छत्तीस द्वीपों वाला लक्षद्वीप भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। नो भाई, भारत का सबसे बड़ा नहीं होना चाहिए, सबसे छोटा कहिएगा तो हम यहाँ पे करेंगे, ये सही हो जाएगा। तो छत्तीस द्वीपों वाला लक्षद्वीप भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, ये बड़ा का रहता है मेरे दोस्त। यहाँ पे कथन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, हो जाएगा ना, कथन यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे दूसरा बात बात करते हैं। यह एक प्रश, यह एक प्रशासक के माध्यम से सीधे केंद्र के नियंत्रण में आता है। तो मेरे भाई बता यहाँ पे क्या ये सही हो जाएगा ना मेरे दोस्त, ये सही हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यह एक प्रशासक के माध्यम से सीधे क्या होता है, केंद्र के नियंत्रण में आता है, केंद्र इसकी देखरेख करता है, तो यहाँ पे ये सही हो जाएगा। तीसरा की बात करेंगे तो संपूर्ण लक्षद्वीप संपूर्ण लक्षद्वीप द्वीप समूह को जैविक कृषि क्षेत्र घोषित किया गया। नो भाई, ये तो गलत हो जाएगा ना। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा जा रहा है दोस्तों, तो कहिएगा सर केवल दो जा रहा है, यहाँ पे केवल दो जा रहा है, तो हम लोग बी को सही कर लेंगे, ठीक है। आगे देख लीजिएगा, अगला जो प्रश्न है तेरह प्रश्न है। तेरह जो प्रश्न है कि जयप्रकाश जयप्रकाश आंदोलन के दौरान सरकार के दमनकारी उपायों के विरोध में किस साहित्यकार ने अपना पद्मश्री वापस कर दिया था? बहुत अच्छा सा प्रश्न आप लोग के सामने है दोस्तों। तो बात करेंगे अमल शाह, नो दोस्त ये गलत हो जाएगा। उपेंद्र महारथी गलत है। फणीश्वरी नाथ रेणु का नाम यहाँ पे सही हो जाएगा। क्या होगा मेरे भाई, यहाँ पे जो हो जाएगा फणीश्वरी नाथ रेणु यहाँ पे सही हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इनके द्वारा जो है पद्मश्री वापस कर दिया गया था, ऑप्शन सी आप लोग कर दीजिएगा सही है।
इसके बाद बात करेंगे प्रश्न चौदह है। चौदह जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र ने ऋणात्मक वृद्धि प्रदर्शित की है? कृषि क्षेत्र ने ऋणात्मक वृद्धि प्रदर्शित की है। तो ऋणात्मक वृद्धि की जब भी बात आया तो मेरे भाई सीधा दिमाग चला जाता है तीसरी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है, थर्ड फाइनल ईयर प्लान में चला जाता है, क्योंकि ये जो है तीसरी पंचवर्षीय योजना मेरे भाई उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ, उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छाछठ वही चीज बताते हैं। कृषि उत्पादन की वृद्धि दर जो था वह कितना था, माइनस वन पॉइंट जीरो था। कितना था मेरे भाई, माइनस वन पॉइंट जीरो था। तो उसी समय भारत में के लिए जो है युद्ध, अकाल और राजनीतिक अस्थिरता का काल माना जाता था। कब मेरे भाई, तो उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ। कब मेरे भाई, उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ। तो ध्यान में आप लोग रख लीजिएगा, वही चीज यहाँ पे बातें कर रहे हैं। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना यहाँ पे क्या होगा मेरे भाई, सही हो जाएगा। आगे देखेंगे प्रश्न पंद्रह है। तो पंद्रह जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से ऑपरेशन ग्रीन का उद्देश्य क्या है? ऑपरेशन ग्रीन का उद्देश्य क्या है? ठीक है, ये भी अच्छा प्रश्न है, BPSC के द्वारा इस तरह के प्रश्न हमेशा पूछे जाएंगे। ऑपरेशन ग्रीन का संबंध किससे हो जाएगा? तो टमाटर से हो जाएगा। इसके बाद प्याज है, आलू है और इनका मूल्य नियंत्रण। ऑपरेशन ग्रीन इसी को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? ऑपरेशन ग्रीन जो है इसी को है, जिसे जिसमें बात करेंगे टॉप कीमत, जो कीमत में वृद्धि देखने को मिलता है, इसी को ऑपरेशन ग्रीन के नाम से बोला जाता है। जिसे टमाटर अभी मेरे दोस्तों अस्सी रुपया केजी मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? कहीं कहीं सौ के जी मिल रहा है, मतलब सौ रुपये प्रति के जी के दाम से मिल रहा है। प्याज की भी बात करेंगे तो मेरे दोस्त प्याज भी बहुत ज़्यादा महंगा है ना, दो सौ अस्सी पता नहीं इसी तरह है शायद क्या, तो आलू भी तो महंगा है ना, तो इनका मूल्य नियंत्रण होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसका अगर बात करेंगे, अगर बजट की बात करते हैं 2018 से 19 के बजट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे ये जो है टमाटर हुआ, प्याज हुआ, आलू हुआ, इनके मूल्य की कीमतों में स्थिरता हेतु इसको ग्रीन जो है ऑपरेशन ग्रीन के नाम से इसका शुरुआत किया गया। और यहाँ पे बताया गया दोस्तों कि किसानों की जो उनके उपज जो होती है सही कीमत प्राप्त हो सके और उपभोक्ताओं को भी उचित कीमत के दर पर उसको वो दे दिया जा सके, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे ऐसा ही जाएगा। आगे बात करेंगे सोलह प्रश्न है कि वर्तमान में वर्तमान में भारत में महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है। अभी जस्ट है कल की क्लास में हो सकता है आप लोगों को महारत्न कंपनियों के बारे में बताया था। महारत्न कंपनी है दोस्तों, तो महारत्न कंपनी बारह है दोस्तों, कौन कौन सी है तो बारह है, लेकिन ये सूची जो कर रहे हैं ना 2023 की सूची के अनुसार यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो मेरे भाई बारह आप लोग कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे बारह सही हो जाएगा। बहुत सारा है, कोल इंडिया है, गेल इंडिया है, एनटीपीसी लिमिटेड हो जाएगा, स्टील अथॉरिटीज ऑफ इंडिया हो जाएगा, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन हो जाएगा, भारत हेवी इलेक्ट्रो लिमिटेड हो जाएगा। तो आप लोग ये सारे महारत्न कंपनियां हैं, बारह याद करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला प्रश्न है कि तरलता अधिमान का अर्थ क्या होता है? तरलता जो अधिमान होता है इसका अर्थ क्या होता है? बहुत ये भी मस्त प्रश्न है। तो तरलता अधिमान का जो अर्थ होता है मेरे भाई, ये जो होता है आप लोग कर लीजिएगा, नकदी के रूप में परिसंपत्ति धारण करना। क्या होता है? नकदी के रूप में परिसंपत्ति को धारण करना, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जाएगा। आगे अठारह जो प्रश्न है कि ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? ब्रिक्स का पूछा गया तो ये शंघाई में स्थित है मेरे भाई। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। कहाँ पे स्थित है? शंघाई में स्थित हो जाएगा, ऑप्शन ए सही जाएगा। अब ये थोड़ा सा ब्रिक्स से रिलेटेड आया मेरे भाई, ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? ये बहुत इंपॉर्टेंस हो जाता है, बहुत बार एग्जाम में आता है कि दो ब्रिक्स दो ठीक है, ब्रिक्स सम्मेलन सबसे पहले कहाँ पे हुआ था? ब्राजील में किया गया था। कहाँ पे मेरे भाई? ब्राजील को सही करिएगा, ब्राजील आप लोगों को सही कर लीजिएगा, ऑप्शन ये सही जा रहा है। आगे मेरे दोस्त देखेंगे उन्नीस प्रश्न है कि राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? हॉर्टिकल्चर अच्छा सा प्रश्न है, हॉर्टिकल्चर किस पंचवर्षीय योजना में जो है इसको आरंभ किया गया था मेरे भाई? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना यहाँ पे सही होगा। क्या होगा? दसवीं पंचवर्षीय योजना, मतलब 2005 में इसको प्रारंभ किया गया था। कब प्रारंभ किया गया था? इसको 2005 में प्रारंभ किया गया था। और मेरे भाई इसमें बताया गया था कि भारत में जो भी बागवानी क्षेत्र आते हैं उसका समग्र विकास करना और उसमें जो उत्पादन है ना उसको क्या करना, बढ़ाना। ये जो है दस दसवीं पंचवर्षीय योजना जो है इस जिसको हम लोग राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन के नाम से बोलते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जाएगा, सही कर लीजिएगा। आगे देख लीजिएगा प्रश्न बीस है। यहाँ पे बीस प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने बाजार अधिनियम नीति लागू की गई थी? बाजार अधिनियम नीति को लागू जो किया गया था किसके शासनकाल में किया गया था? ये मेरे भाई सही यहाँ पे आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे साथियों कहिएगा सर यहाँ पे अलाउद्दीन जो खिलजी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इनको हम लोग सही करेंगे, क्योंकि बाजार अधिनियम नीति अपने प्रमुख जो सैनिकों के जो रख रखाव के लिए प्रारंभ किए थे अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी सही जाएगा। आगे बात करते हैं अगला प्रश्न ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन प्रश्न है कि मोरक्को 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 है ना, मोरक्को देश का यात्री इन बबत इन बतूता इन बतूता निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत आया था? किसके शासनकाल में भारत आया? इब्न बतूता या इब्न बतूता यहाँ पर भी हो सकता है, कहीं कहीं बहुत कुछ देखने को मिलता है तो इब्न बतूता भी होता है, ठीक है मेरे दोस्त है, इसे ध्यान रख लीजिएगा इब्न बतूता, ठीक है।
तो इब्न बतूता जो था मेरे भाई 1333, बात रखिएगा, वो सब चलते हैं इतिहास में। 1333 ईस्वी में मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। किसके शासनकाल में? तो इब्न बतूता जो था 1333 ईस्वी में मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत देश आया था। ठीक है, ये कहाँ का निवासी था इब्न बतूता? तो दोस्तों ये जो था अफ्रीका का निवासी था। कहाँ का निवासी था? अफ्रीका के मोरक्को। कहाँ का निवासी था? अफ्रीका के मोरक्को देश का निवासी था। ठीक है, ध्यान में रख लीजिएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जाएगा। आगे बताते हैं प्रश्न बाईस। बाईस प्रश्न है कि जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा को क्या बोला जाता है? तो जंतुओं और पादपों के वैज्ञानिक विज्ञान की जो शाखा होती है उसको वर्गिकी के नाम से बोला जाता है। किस नाम से बोला जाता है? वर्गिकी के नाम से बोला जाता है। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे बी सही जाएगा। आगे देख लीजिएगा, अगला प्रश्न है कि वह शुष्क पुष्पकली जिसका प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है, वह शुष्क कली जिसका उपयोग जो है मसाले के रूप में किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? क्लोव, लौंग को किया जाता है। किसको किया जाता है साथियों? लौंग को किया जाता है। लौंग है ना, लौंग को किया जाता है। इसमें जो होता है एक सुगंधित पुष्पकली होता है, सुगंधित पुष्पकली होता है जिसका उपयोग जो है मसालों में हम लोग करते हैं। और जो होता है ये मेरे भाई, ये सदाबहार पौधा होता है। कौन सा पौधा होता है? तो कहिएगा सर ये जो होता है सदाबहार पौधा होता है। और इसका उत्पत्ति जो हुआ है, उत्पत्ति कैसे हुआ है? तो उत्पत्ति जो हुआ है इंडोनेशिया देश से हुआ है। कौन सा देश से हुआ है? तो मेरे भाई इसका जो उत्पत्ति हुआ है किस देश से हुआ है? तो इंडोनेशिया देश से उत्पत्ति इसका हुआ है। उत्पादन कहाँ कहाँ होता है, कौन कौन से देश में जो होता है लौंग का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है? तो एक तो अपना देश तो हो जाएगा मेरे साथियों, भारत देश हो जाएगा। मेरे भाई बांग्लादेश में भी होता है कि कहाँ पे होता है? बांग्लादेश में भी होता है। पाकिस्तान जो हम लोग का लड़ाई वाला करता है ना, बहुत बिगड़ा है, ये पाकिस्तान में भी होता है। श्रीलंका में भी होता है। इसके बाद बात करेंगे शायद इंडोनेशिया में भी होता है। इंडोनेशिया को आप लोग कर लीजिएगा कि इंडोनेशिया में भी जो है मेरे भाई लौंग का उत्पादन होता है। ठीक है, और कुछ कुछ देश हैं यहाँ पे आप लोग, ठीक है, तो सी को कर लीजिएगा, सही हो जाएगा। आगे बात करेंगे तंत्रिका तंत्र का क्या कार्य होता है। 24 प्रश्न है कि तंत्रिका तंत्र का क्या कार्य होता है। तंत्रिका तंत्र क्या करता है? ये तो जितने भी हमारी शरीर के अंदर जो क्रियाएं होती है, स्ट्रक्चर की जो बनावट होती है, जो जितने भी कार्य करते हैं हमारे जो तंत्र होते हैं, वह अच्छी क्रियाओं को नियंत्रण करता है, बिल्कुल सही बात है।
ऐच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है और मेरे भाई हृदय गति को भी नियंत्रण करता है, सोचने समझने की भी क्षमता जो होती है उसको नियंत्रित करता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही आता है। अब रहा बात की तंत्रिका तंत्र किससे बना होता है, तो तंत्रिका तंत्र है, है जो है बहुत सारी तंत्रिकाओं, तंत्रिका तंत्र बहुत सारी तंत्रिकाओं, कोशिकाओं, मेरुरज्जु और मस्तिष्क जैसे संवेदी अंगों से मिलकर जो है तंत्रिका तंत्र का निर्माण होता है, तंत्रिका तंत्र बना हुआ है। यह तंत्र जो है सोचने समझने की, वस्तु की घटना को याद रखने की और जो भी हम अभी अभी पढ़ा रहे हैं ये सारे सब तंत्रिका तंत्र नियंत्रण कर रहा है, ठीक है। बोल रहे हैं आप लोग जो है सुन रहे हैं, फोन से जो है वीडियो को देखते हैं, ये सारा कुछ उसी से रिलेटेड होता है। संतुलन को हम लोग के शरीर के भी संतुलन को बनाए रखने में भी ये तंत्रिका तंत्र मदद करता है, ठीक है मेरे भाई। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही जाएगा। आगे बात करते हैं प्रश्न 25 पे। अगर 25 प्रश्न देखिएगा कि कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है, शरीर में कौन सा भंडारित नहीं होता है। विटामिन सी जो है ये शरीर में भंडारित नहीं होता है, क्योंकि मानव शरीर में ये संश्लेषित नहीं होता है विटामिन सी, क्योंकि विटामिन सी कहाँ पे घुलनशील होता है, तो कहिएगा सर ये तो जल में घुलनशील होता है। कहाँ पे दोस्त घुलनशील होता है, तो मेरे भाई ये जो विटामिन सी होता है जल में घुलनशील होता है, ठीक ना। ओके चलिए ठीक है, आगे देख लेंगे। अगला जो प्रश्न है 26 नंबर, 26 जो प्रश्न है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में लागू किया गया था, किसके शासनकाल में लागू किया गया था, तो लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में अट, मतलब जो है इसको ला, लागू किया गया था। और इस अधिनियम को जो है 1856 में लॉर्ड कैनिंग के, ध्यान रखिएगा 1856 में दोस्तों लॉर्ड कैनिंग के द्वारा इसको पारित किया गया था। लॉर्ड कैनिंग के द्वारा जो है इसको पारित किया गया था विधवा पुनर् अधिनियम। ओके ठीक है, हिंदू विधवा पुनर् अधिनियम वही चीज है। लॉर्ड डलहौजी के कार्यक्रम में इसको कार्यकाल में जो है इसको तैयार किया गया था और जो पारित किया गया था लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में पारित किया गया था 1856 में, राइट है। चलिए ठीक है, लॉर्ड कैनिंग भी दिया है क्या मेरे भाई? हाँ बहुत अच्छा, यहाँ पे लॉर्ड कैनिंग भी दिया है दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग भी दिया है, तो मेरे भाई यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही कर लीजिएगा, ये बी ऑप्शन हो जाएगा। ओके मेरे भाई, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही होगा। क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे बी ऑप्शन आप लोग सही कर लीजिएगा, क्योंकि लॉर्ड जो अभी हाँ लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में इसको जो है तैयार किया गया था, मतलब तैयार किया गया था, ठीक ना, और लॉर्ड कैनिंग में जो है इसको लागू किया गया था। तो लागू ही पूछा गया, हमने ध्यान नहीं दिया, हमने सोचा चलिए भैया तैयार दिया है तो हमने लॉर्ड डलहौजी को कर दिया, लेकिन बी ऑप्शन सही जाएगा। आगे देख लीजिएगा, अगला जो प्रश्न है सत्ताईस नंबर, सत्ताईस जो प्रश्न है कि निम्न में से किसे पेरिस की रॉयल एशिया एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान किया गया।
रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता जो है किसको प्रदान की गई है? तो माइकल मधुसूदन दत्त को आप लोग सही कर लीजिएगा, ये सही हो जाएंगे, ठीक है। पेरिस की जो रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता जो प्रथम भारतीय थे माइकल मधुसूदन दत्त, इनको प्रदा, जो है प्रदान की गया है। आगे देखिएगा 28 प्रश्न है कि निम्न में से किस अंग्रेज ने सर्वप्रथम भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया? भागवत गीता, तो भागवत गीता का अंग्रेजी में जो अनुवाद किसके द्वारा किया गया? तो विलियम जोन, किसके द्वारा मेरे भाई? चार्ल्स विलिकन्स के द्वारा किया गया, ठीक ना। ओके, बहुत अच्छा, ठीक ना। किसके द्वारा मेरे भाई? चार्ल्स विल्किंस के द्वारा जो है पहली बार 1785 में, पहली बार मेरे दोस्त 1785 में गीता का संस्कृत में अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था चार्ल्स विल्किंस। आगे देखिएगा, अगला जो प्रश्न है कि किसके सतत प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। किसके सतत प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया था? बहुत सुंदर सा प्रश्न, डी के कर्वे यहाँ पे सही हो जाएगा। जब हम हाँ देखिए साथियों, ये सारा कुछ जो प्रश्न है ना BPSC में तो पूछा गया, जब हम एमटीएस की क्लास लेते हैं, लाइव क्लास है, तो उसमें ये सारे प्रश्न ही आ जाते हैं और हम वहाँ पे डिफाइन इतने बढ़िया तरीके से कर देते हैं तो बहुत कुछ बता देते हैं। तो ये सारा देख लीजिएगा, कुछ ना कुछ प्रश्न मिलते जुलते हैं तो हमको याद आ गया, ठीक ना। ये बहुत बार हम वहाँ पे साथियों को बताए हैं। तो यहाँ पे डी के कर्वे जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना मेरे भाई, ठीक है। क्योंकि 1916 की बात किया है, 1916 में जो है महर्षि डॉक्टर धोंडो केशव कर्वे के द्वारा जो है यहाँ पे स्थापित किया गया था। कहाँ पे मेरे भाई? तो मुंबई में, मुंबई, हाँ बम्बई तो दिया है। आगे देख लेंगे प्रश्न तीस है, रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित है? रणजीत सिंह जो है किस मिसल से संबंधित हो जाएंगे रणजीत सिंह? तो ध्यान में रख लीजिएगा, रणजीत सिंह की बात आए तो रणजीत सिंह का जन्म जो है 1780 में बात करेंगे, यहाँ पे पाकिस्तान में संधवलिया महाराजा जो है महासी के घर में हुआ था इनका जन्म, ठीक है, रणजीत सिंह का। तो मिसल पूछा गया है तो मेरे भाई याद रख लीजिएगा, सुकर चकिया मिसल यहाँ पे सही हो जाएगा। क्या होगा? सुकर चकिया मिसल यहाँ पे सही हो जाएगा, सुकर चकिया मिसल। आगे देख लीजिएगा, अगला जो प्रश्न हो जाएगा ये वाला पैंतीस प्रश्न है, भारत सॉरी इकतीस प्रश्न है ना, कि भारत और इंग्लैंड के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं, यह कथन किसका है? ये कथन जवाहरलाल नेहरू जी का हो जाएगा। भारत और इंग्लैंड के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं, ये जवाहरलाल नेहरू जी का कथन था, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे बत्तीस प्रश्न। बत्तीस प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे इन सीटू संरक्षण के उदाहरणों में रखा गया है? इन सीटू संरक्षण के उदाहरणों में रखा गया, किसको रखा गया है? ये भी मस्त है, तो देख लेंगे मेरे भाई, बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी सही बात है। पवित्र उपवन, ये भी सही है। तो मतलब यहाँ पे डी ऑप्शन सही जाएगा, डी ऑप्शन मेरे भाई सही जाएगा।
आगे बात करेंगे तैंतीस प्रश्न, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जिसको हम एनडीएमए के बारे में बताना होगा कि यहाँ पे कौन सा कथन जो है साथियों सही हो जाएगा। N D N D M N D N D M A एक संवैधानिक निकाय हो जाएगा, कहिएगा सही बात है मेरे भाई, ये सही है। एनडीएमए गृह मंत्रालय के अधीन आता है, बिल्कुल सही बात है, ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। इसकी स्थापना की बात करेंगे दोस्तों, बता देते हैं इसकी स्थापना जो है तेईस दिसंबर 2005 में हुआ है। स्थापना की कब हुआ है, तो इसका स्थापना जो है हुआ है तेईस दिसंबर 2005 में हुआ है। भारत सरकार अधिनियम आपदा प्रबंधन के माध्यम से इसकी स्थापना किया गया है। इसका प्रमुख गृह मंत्री होते हैं, बिल्कुल सही बात है, तो डी यहाँ पे सही जा रहा है। तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जो है इसके प्रमुख कौन होते हैं, गृह मंत्री होते हैं। गृह मंत्रालय का अधीन आता है। स्थापना तेईस दिसंबर 2005 को हुआ है। अब मेरे भाई एक प्रश्न हमारे दिमाग में आ रहा है कि इसका नेतृत्व कौन करता है, इसका नेतृत्व कौन करता है, तो ध्यान रख लीजिएगा, इसका नेतृत्व जो है प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है, इसका नेतृत्व जो है प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। प्रश्न बात करेंगे आगे, चौंतीस प्रश्न है। चौंतीस प्रश्न है कि वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के संबंध में कौन कथन सही है, जीएसटी के संबंध में कौन सा संबंधित है, ये देख रहा है। तो जीएसटी वस्तु और सेवाओं पर लगाए जाने वाला एक मूल्यवर्धित कर होता है, बिल्कुल सही बात है, होता है मेरे भाई। गंतव्य आधारित उपभोग कराधान के सिद्धांत पर आधारित है, बिल्कुल सही बात है, ये भी सही बात है। जीएसटी जो है परिषद के निर्णय संसद के बाध्यकारी होता है, ये भी सही बात है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही चला जाएगा। ओके, डी ऑप्शन मेरे दोस्तों यहाँ पे सही चला जाएगा। और एक लास्ट प्रश्न है, ये पैंतीस प्रश्न लिए थे आज आपके लिए। पैंतीस जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से सर्वोच्च न्यायालय में सबसे अंत में दायर की जाने वाली याचिका कौन सी है? अंत में दायर की जाने वाली याचिका जो होती है जिसको हम उपचारात्मक याचिका के नाम से जानते हैं, उपचारात्मक याचिका के नाम से जानते हैं। ठीक है मेरे भाई, ऑप्शन ए सही कर लीजिएगा। तो मेरे दोस्तों ये bpsc या सत्रहवीं BPSC के अकॉर्डिंग ये प्रश्न थे प्री एग्जाम के लिए। कैसा लगा क्लास आप लोगों को जरूर आप लोग बताइएगा, कंप्लीटली वीडियो को देखिएगा जिससे आप लोग को इस तरह के प्रश्न जो है एग्जाम में आते रहते हैं। ठीक है मेरे भाई, तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।